राहुल और नरेंद्र दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे एक बार दोनों रेगिस्तान से गुजर रहे थे यातरा में किसी बहस के दोरान नरेंद्र ने राहुल को चहरे पे जापड मारा राहुल ने बिना कुछ कहे रेग पे लिखा मेरे अच्छे दोस्त ने मुझे जापड मारा कुछ समय बाद उनको मरुद्दान दिखाई दी और वो लोग उस और चल पड़े वहाँ पर दोनों नहाने लगे लेकिन कुछ समय बाद राहुल को एसास नहीं हुआ कि वो किनारे के दलदल में चला गया है बहुत मुश्कल से नरेंद्र ने राहुल को खीच कर बाहर निकाला राहुल बाहर आने के बाद उसने एक पत्थर पर लिखा आज मेरे दोस्त ने मेरी जान बचाई नरेंद्र ने राहुल से उत्सकता से पूछा मैंने तुम को जापड मारा तो तुमने रेत में लिखा और अभी पत्थर पे ऐसा क्यो राहुल ने उत्तर दिया जब कोई ठेस पहुचाए तो उसे वेट में लिखने से शमा की हवाई मिटा देगी लेकिन जब कोई अच्छा करे तो उसे पत्थर पे लिख के हमेशा के लिए स्थापित कर देना चाहिए इतना सुनते ही नरिंद निर राहुल को गले लगाते हुए माफी मागी और दोनों दोस्त खुशे खुशी अपनी मंजिल की तरफ चल दिये